विज्डम कैप्सूल मेसेज बाई सर्श्री छोटे संदेश गहरे संकेत लोग कहां कहां उल्जने क्रियेट करते हैं अभी जज है एक उसके गर में बहुत कॉम्प्लिकेशन है कॉम्प्लिकेशन क्यों है? क्योंकि जब अदालाद से गर आता है तो भी जजी रेता है अब पद से चिपकाव नहीं छूटा घर पर शिफ्टिंग नहीं हुई शिफ्टिंग होनी चाहिए न? अब घर पर भी आगे जज की तरह ही चलता है अब बच्चे कैसे उसको जज माने? वो कहेंगे तुम्हारा आडर आडर छोड़कर आओ उदर यहाँ आडर मत दो और वो कैसे चिपकाव छोड़े अपने पद से अगर वो जी जान जाए कई लोगों का चिपकाव अपने रोल के साथ होता है डॉक्टर है टीचर है घर आने के बाद अगर वे रोल से शिफ्ट हो पाते है तो उनके जिवन में कॉंपलिकेशन नहीं है अब जो घर में में टीचर ही है घर में भी अगर discipline चाता है इसी तरह ही हो वरना यहां से get out हो जाओ तो उसके जीवन में है complication तो उससे समझना होगा कि हमें simple जीवन चाहिए सीधा जीवन चाहिए शक्तिशाली जीवन चाहिए तो role से shift होना आना चाहिए चिपकाओ, लगाओ तोड़ना आना चाहिए और फिर कुल लोग ऐसे होते हैं लोगों का ध्यान खिशने के लिए कैसे भी fashion करते रहेंगे क्योंकि attention चाहिए ना fashion क्यों बढ़ते जा रहा क्या चाहत है उसके पीछे लोगों की और वो fashion उनका जीवन complicated कर रहा है कि simple सहज सरल कर रहा है देखोगे complication ज्यादा create होती है कई लोग बीमार हो जाते है ताके लोग हम पर ध्यान दे क्यों बीमार होते तो ही गर में सब पूछते क्या हुआ वरना कोई पूछता है नहीं वरना उसको sofa सेट समझ के लोग आते जाते रहते पर कोई पूछ रहा है नहीं मेरे तरफ कोई देखी नहीं रहा तो वे बीमारियों को attract करते है कुल लोग ऐसे होते है इतना complication करते है सीधा सहज सरल solution है problem की मरना को सीधी solution नहीं चाहिए उनको गुमा कर चाहिए सीधा जीवन सीधी solution सीधा हल ये तुमारी समस्या है ये हल है सीधा जाओ वो कहेंगे ये नहीं चाहिए बहुत complicated बताएंगे पहले ऐसा हो जाए पहले वैसा हो जाए फिर मैं मानोंगा साथ जनम तक वो जगड़ा नहीं बूलूँगा फला परसन से जगड़ा हो गया अब मैं उसे नहीं भूलने वाला लोग बताते हैं रहे सीधा हल ये है मरो नहीं सुनने को तैयार ये सब उधारनों से आपको अपने बारे में जानना है सरश्री द्वारा दिया गया यह संदेश तेजग्यान का केवल परिचय मात्र है तेजग्यान नहीं तेजग्यान सरश्री महा आस्मानी परमग्यान शिविर में प्रदान करते हैं इसका असली आनंद आप शिविर में भाग लेकर ले सकते हैं तेज ग्यान फाउंडेशन द्वारा आयोजित और सर्श्री जी की शिक्षाओं पर आधारित महा आस्मानी परमग्यान शिविर में जरूर भाग ले